हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। मैं हूँ उमा और आपका स्वागत है मेरी किचन में। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा स्पेशल एकदम restaurant style dal makhani की रेसिपी और butter naan की रेसिपी। फ्रेंड्स, ये dal makhani और butter naan का कॉम्बो इतना ज़्यादा टेस्टी है और इतना ज़्यादा मज़ेदार है कि कोई नहीं कह सकता कि आपने ये dal makhani और butter naan घर में बनाए हैं। अब रेस्टोरेंट से भी अच्छी dal makhani और butter naan आप घर में ही बना सकते हैं और बहुत ही सिंपल और एकदम आसान तरीके से। तो चलिए इस इंटरेस्टिंग सी रेसिपी को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ही restaurant style dal makhani बनाने के लिए हमें दाल को भिगाना होगा। तो यहाँ पे मैंने ले ली है एक कप साबुत उड़द की दाल, जिसे काली दाल या फिर माँ की दाल भी बोलते हैं। एक चौथाई कप मैंने यहाँ पे राजमा ले लिए हैं और एक चौथाई कप में ही मैंने यहाँ पे चने की दाल ले ली है। अब इन सारी दालों को अच्छे से धो के हमें ओवरनाइट के लिए या फिर 10 से 12 घंटे के लिए भिगा देना है। तो मैंने यहाँ पे इन सारी दालों को ओवरनाइट के लिए भिगा दिया था। देख सकते हैं सारी दालें बिल्कुल अच्छे से भीग गई हैं। अब हमें क्या करना है, ये जो काली वाली दाल है ना, इसे इस तरह से हाथ से रगड़ रगड़ के दो से तीन बार धोना है। इस तरह से धोना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप इस तरह से नहीं धोएँगे ना तो जो आपकी दाल का कलर है ना वो काला काला हो जाएगा, क्योंकि ये काफ़ी काली होती है। तो दो तीन बार अच्छे से रगड़ रगड़ के धोएँ जब तक कि इसका काला पानी निकल नहीं जाता है। अब इस तरह से अच्छे से वॉश करने के बाद सारा पानी निकाल देंगे और इसको एक प्रेशर कुकर में ट्रांसफ़र कर देंगे। ताज़ा पानी डाल देंगे। ताज़ा पानी हमें ज़्यादा नहीं डालना है, बस एक इंच ऊपर तक हो दाल से इतना ही हमें इसमें पानी डाल लेना है। साथ ही इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच नमक, एक छोटा चम्मच हम यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्चें डाल देंगे। साथ ही हम इसमें एक तेज पत्ता डाल देंगे और एक दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे। दो छोटे चम्मच हम इसमें तेल डाल देंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसे प्रेशर कुक कर लेंगे छः से सात सीटी आने तक मीडियम फ्लेम पे, या फिर जब तक कि दाल अच्छे से इसमें गल नहीं जाती है। और जब तक हमारी दाल कुक होएगी तब तक हम अपने नान के लिए डो लगा के तैयार कर लेते हैं। तो नान के लिए आटा लगाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है मैदा। दो से ढाई कप के जितना मैंने यहाँ पे मैदा लिया है। इतने मैदे में आपके छः से सात नान आराम से बन जाएँगे। आधा चम्मच नमक डाल देंगे, एक चम्मच पिसी हुई चीनी, एक चम्मच बेकिंग पाउडर और एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा डाल देंगे। अब यहाँ पे मैंने एक छोटा नींबू लिया है, ये एक छोटा नींबू का रस हम इसमें पूरा डाल देंगे। आप ये ना सोचिए कि इसको डालने से आपके नान खट्टे बनेंगे, बिल्कुल भी खट्टे नहीं बनेंगे, बल्कि इतने ज़्यादा सॉफ्ट और एकदम स्पंजी बनेंगे कि आपने ऐसे नान पहले कभी नहीं खाए होंगे। एक छोटा चम्मच तेल डाल देंगे। अब मैंने यहाँ पे एक कप गुनगुना पानी, पानी नहीं सॉरी दूध लिया है गुनगुना। अब जितनी ज़रूरत होगी अनुसार हम दूध डालते जाएँगे और इसका एक नरम आटा लगा लेंगे। आटे को एक बार अच्छे से इकट्ठा हो जाने के बाद आपको इसको तब तक मसलना है जब तक ये मसल मसल के एकदम चिकना ना हो जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसको इतने अच्छे से मसल मसल के बिल्कुल चिकना कर लिया है। बिल्कुल भी अब ये मतलब बर्तन पे या फिर हाथों पे नहीं चिपक रहा है। जब ये इस तरह से हाथों पे चिपकना बंद हो जाए और बर्तन को भी छोड़ दे, तब इतनी देर तक के लिए आप इसको मसलें। इससे क्या होगा कि नान हमारे एकदम सॉफ्ट और एकदम मुलायम बनेंगे।
आटे को इकट्ठा करके रख देंगे यहाँ पे और ऊपर थोड़ा सा तेल लगा देंगे। इसको तेल से चारों तरफ से अच्छे से ग्रीस कर देंगे, जिससे कि जब हम इसको रेस्ट करने के लिए रखेंगे तो इसकी जो ऊपर की लेयर है ना वो सूखेगी नहीं और ये एकदम से इस तरह से सॉफ्ट आटा बना रहेगा। अब हम इसे ढक के रख देंगे कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए। जब तक हम अपनी दाल को चेक कर लेते हैं कि दाल अच्छे से कुक हुई है कि नहीं, तो प्रेशर कुकर अपने आप से एकदम ठंडा हो गया है, प्रेशर रिलीज़ हो चुका है और आप देख सकते हैं दाल इसमें हमारी बिल्कुल अच्छे से गल चुकी है। देखिए पानी हमने जितना डाला था ना उतना सफिशेंट था और दाल भी हमारी एकदम बहुत अच्छे से इसमें गल के रेडी हो चुकी है। एक बार हम क्या करेंगे, इसको कुकर में अच्छे से घोट लेंगे, जिससे कि जो थोड़े मोटे-मोटे राजमा के चंक्स दिखाई दे रहे हैं ना, ये नहीं दिखने चाहिए। जब भी हम कभी रेस्टोरेंट में dal makhni खाते हैं तो आपने देखा होगा कि उसमें राजमा के चंक्स इस तरह से दिखते नहीं हैं, वो बिल्कुल घुटे हुए होते हैं। राजमा होते हैं मगर उसमें दिखाई नहीं देते। तो इस तरह से प्रेशर कुकर में ही हम क्या करेंगे, इसको एक मिनट के लिए इस तरह से घोट लेंगे चम्मच के हेल्प से ही, या फिर आप जब हम इसका तड़का लगाएंगे ना तब भी आप इसको घोट सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे जितना घोट सकता था अभी घोट लिया है, बाकी हम इसको तड़का लगाते समय घोल लेंगे। तो dal makhni में तड़का लगाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है एक टमाटर, जिसको मैंने थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च डाल के पीस लिया है और अदरक लहसुन का पेस्ट ले लिया है दो बड़े चम्मच के जितना। अब एक कढ़ाई में हम दो बड़े चम्मच के जितना तेल गरम करेंगे और साथ ही दो बड़े चम्मच हम इसमें मक्खन डाल देंगे। मैं यहाँ पे वाइट बटर यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो फिर सॉल्टेड बटर भी यूज़ कर सकते हैं। फ्लेम को एकदम लो रखेंगे और बटर को पिघल जाने देंगे इसमें अच्छे से, मीडियम या हाई नहीं रखेंगे नहीं तो बटर जल जाएगा। एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे और एकदम एक पिंच के जितनी हल्दी डाल देंगे। बस कुछ ही सेकंड के लिए हम इसको बटर में अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद भी हम सिर्फ एक मिनट के लिए इसको भून लेंगे और फ्लेम को एकदम लो रखना है। उसके बाद हमने जो टमाटो प्यूरी बना के रखी थी ये भी हम इसी में डाल देंगे। अब हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे इस प्यूरी को तब तक भून लेंगे जब तक इसमें से टमाटर का सारा मॉइस्चर ख़त्म नहीं हो जाता और इसमें से तेल सेपरेट होना शुरू नहीं हो जाता। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तेल पूरा सेपरेट हो चुका है। तो यहाँ पे एक चम्मच मैंने सिर्फ धनिया जीरा का पाउडर डाला है और अच्छे से मिक्स कर देंगे और आप देख सकते हैं टमाटर बिल्कुल अच्छे से भून गए और ये पूरा मसाला अब एकदम अच्छे से भून चुका है। तो अब हम इसमें ये दाल ऐड कर देंगे सारी जो हमने अभी उबाल के रखी थी और आप देख सकते हैं दाल कितनी अच्छे से एकदम गली हुई है और एकदम घुटी हुई है। अब हम इसे इस तड़के में अच्छे से मिक्स करते जाएंगे और साथ-साथ किसी करछी की हेल्प से इसको हम घोटते भी जाएंगे। ये देखिए इसी तरह से कम से कम पाँच मिनट तक हमें इसे लगातार इसी तरह से कुक करना है जब तक इसमें एक अच्छा सा कलर नहीं आ जाता है। कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए अगर आपको लगता है कि ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो रही है और ये हो ही रही है बहुत ज़्यादा गाढ़ी, क्योंकि ये ठंडी होने के बाद और ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी, तो हम क्या करेंगे, इसमें गर्म पानी मिलाएंगे। तो जिस प्रेशर कुकर में मैंने दाल बॉईल की थी उसी में मैंने थोड़ा सा पानी गर्म करा है, कम से कम एक कप के जितना, वो हम इसमें डाल देंगे। जितनी आपको ज़रूरत लगे ना पानी आप उतना ही डालिएगा, एक कप या आधा कप या फिर उससे ज़्यादा भी ज़रूरत लगे तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे और अब इसे एक dal makhni में ना एक बॉईल आ जाने देंगे।
जब इसमें एक बॉईल आ जाएगा तो इसमें डाल देंगे एक चम्मच कसूरी मेथी और एक चौथाई कप मैं यहाँ पे फ्रेश क्रीम डाल रही हूँ और नमक मैं डाल रही हूँ एडजस्ट करने के लिए क्योंकि मैंने पानी डाला है तो नमक थोड़ा कम हो गया होगा। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और अब इसे पाँच मिनट के लिए पकाएँगे जब तक कि हमने जो क्रीम इसमें डाली है ना वो बिल्कुल अच्छे से इसमें पक नहीं जाती है। और अभी आप देखेंगे क्रीम डालने से इसका कलर थोड़ा लाइट हो गया है, मगर जैसे जैसे ये पकेगी इसका कलर बहुत ही अच्छा आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए दाल को पकते हुए पाँच से सात मिनट हो गए हैं और अब इसकी कंसिस्टेंसी भी बिल्कुल परफेक्ट हो गई है। तो हमने जो थोड़े से खड़े मसाले डाले थे ना, तेज़ पत्ता या दालचीनी वगैरह, तो हम इसमें से निकाल देंगे। इनका फ्लेवर अब इसमें दाल में सारा आ चुका है और आप दाल को देख सकते हैं इसका कलर कितना शानदार हो गया है और इसकी कंसिस्टेंसी भी एकदम परफेक्ट हो चुकी है। इससे ज़्यादा गाढ़ा या फिर पतला हम इसे नहीं करेंगे, ये बिल्कुल परफेक्ट हो चुकी है। तो बस अब हम क्या करेंगे, लास्ट में थोड़ा सा गर्म मसाला डाल देंगे आधा चम्मच के जितना, और एक चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ किचन किंग मसाला। फ्रेंड्स अगर आप बिल्कुल restaurant style dal makhani बनाना चाहते हैं ना तो एक चम्मच किचन किचन किंग मसाला ना आप इसमें ज़रूर डालें, इससे एकदम रेस्टोरेंट जैसा टेस्ट आ जाता है और खुशबू भी बिल्कुल रेस्टोरेंट वाली आ जाती है। अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप चाहे तो जब हमने टमाटर का तड़का लगाया था ना, उसी के साथ आप किचन किंग मसाला भी डाल सकते हैं, लेकिन लास्ट में भी डालेंगे ना तो भी चलेगा। अच्छे से मिक्स करेंगे और एक और मिनट के लिए इन सारी चीज़ों को अच्छे से पकने देंगे। तो फ्रेंड्स ये हमारी dal makhani बनके तैयार हो गई है। लास्ट में इसमें थोड़ा सा और तड़का लगाएँगे तो दो चम्मच मैंने घी गर्म किया है एक तड़का पैन में। इसमें डाल देंगे आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और इसको ऊपर से इस तरह से डाल देंगे। ये देखिए, बस डालने के बाद अभी हमें कुछ नहीं करना है। अब हम इसे ढक देंगे और ढक के इसको कम से कम दस मिनट तक ना इसी तरह रहने देंगे। इसकी खुशबू पूरे दाल में अच्छे से आ जाएगी। यहाँ पे हमारे आटे को भी रेस्ट करते हुए पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं और आटा हमारा बिल्कुल अच्छे से सेट हो चुका है। एक बार फिर से इसको कुछ सेकंड के लिए इस तरह से मसल के एकदम चिकना कर लेंगे। उसके बाद हम इसकी लोइयाँ तोड़ लेंगे। तो एक बार में आप पहले सारी लोई तोड़ लें एक बराबर साइज़ की। आपको नान जैसे मोटे पतले या फिर बड़े बनाने हैं ना, उसी हिसाब से आप इसकी लोइयाँ तोड़ लें। सारी लोई तोड़ने के बाद हम एक लोई लेंगे और इसको इस तरह से चिकना कर लेंगे। पहले सारी लोइयों को आप इस तरह से चिकना कर लें और एक बर्तन में रख लें। यहाँ पे देखिए मैंने सारी लोइयाँ बना के रख ली है। एक लोई लेंगे और बाकियों को हम ढक के रख देंगे। आप थोड़ा सा इसमें सूखा मैदा लगा देंगे और इसको रोल कर लेंगे। आप चाहें तो इसको गोल या फिर ओवल शेप में कैसे भी बेल सकते हैं, जैसे भी आपको ईजी लगे। आखिर हम इसे घर में बना रहे हैं तो घर में हम कैसे भी बना सकते हैं। आप चाहे इसे गोल बनाएँ चाहे ओवल बनाएँ, टेस्ट इसका इतना शानदार आएगा। बस आपको ध्यान रखना है कि आप इसको बहुत मोटा ना बेलें। तो अगर आप इसको बहुत मोटा मोटा बेलेंगे ना तो कुलचे की तरह बन जाएगा, नान की तरह नहीं बनेगा। तो मैंने यहाँ पे इसको पतला बेल लिया है। पतला बेलने के बाद हम इसमें थोड़ी सी कलौंजी और थोड़ा सा हरा धनिया लगा देंगे और हल्के हाथ से फिर से इस पर एक बार बेलन चला देंगे, जिससे कि ये सारी चीज़ें एकदम अंदर अच्छे से सेट हो जाएँ और जब हम इसे सेकें तो ये बाहर ना निकले। देखिए हमारा एक नान बनके तैयार है। अब हम इसको इसकी साइड को इस तरह से चेंज करेंगे और उल्टी साइड पे हमें क्या करना है, इस पर पानी लगा देना है। एकदम पतली सी लेयर लगानी है पानी की, जिससे कि हमारे तवे पे अच्छे से चिपक जाए। यहाँ पे एक तवा मैंने पहले से ही गर्म करके रखा था, हो सके तो आप इसके लिए नॉन स्टिक तवा ना यूज़ करें, लोहे का तवा यूज़ करें।
अब जिस साइड पे हमने पानी लगाया था ना, वो इस पर डाल देंगे। तवा एकदम अच्छा गर्म होना चाहिए, जिससे कि जैसे ही हम नान इस पर डालें, तवे पे चिपक जाए। अगर तवा अच्छा गर्म होगा ना तो नान इस पर चिपक जाएगा। फ्लेम को हाई रखेंगे और इसे तब तक पका लेंगे जब तक कि इस पर इस तरह से देखिए बबल्स आने शुरू नहीं हो जाते हैं। जब एक बार इस पर इस तरह से बबल्स आने शुरू हो जाएँगे, तब हम इसको क्या करेंगे, तवे को उठा के हम इसको उल्टी साइड सेकेंगे। देखिए डायरेक्ट फ्लेम पे सेक लेंगे और तवे को इस तरह से गोल गोल घुमाते रहेंगे, जिससे कि जो आँच है ना वो पूरे नान पे अच्छे से लगेगी। फ्लेम को मीडियम करेंगे, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं करेंगे। बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे करेंगे तो ऊपर से तो जल जाएगा, लेकिन अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो मीडियम फ्लेम पे इसको चारों तरफ से घुमाते हुए या फिर अच्छा सा कलर आ जाने तक हम इसको इस तरह से सेक लेंगे। ये देखिए, और ये देखिए हमारा एक नान बनके तैयार हो गया है। ऊपर से यहाँ पे मैंने मेल्ट किया हुआ बटर लगा दिया है। butter naan बना रहे हैं तो बटर लगाना तो ज़रूरी है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा सा कलर आ गया है और कितने अच्छे अच्छे बबल्स आ गए हैं। इसका मतलब कि हमारा नान कहीं से कच्चा नहीं है, बिल्कुल अच्छे से सिक गया है। पीछे से भी आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से सिका हुआ है। तो बस अब हम इसे गैस पे से निकाल लेंगे और सेम इसी तरह से हम अपने बाकी के सारे नान बना लेंगे। तवा अच्छा गर्म होना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तवा अच्छा गर्म होगा तभी आपके नान उस पर चिपकेंगे। अगर इन केस अगर आपका जो नान है वो तवे पे चिपकता नहीं है ना, तो आप इस तरह से चिमटे की सहायता से इस तरह से डायरेक्ट फ्लेम पे भी सेक सकते हैं। जैसे हम कोई फुल्का वगैरह सेकते हैं ना, उसी तरह से। बस ध्यान रहे कि फ्लेम को आपको मीडियम रखना है और हल्के हल्के इस तरह से चारों तरफ पलटते हुए आपको इस तरह से सेक लेना है, जिससे कि चारों तरफ से ये अच्छे से सेक जाए, कहीं से कच्चा ना रहे और इसके ऊपर अच्छे से मार्क्स आ जाएँ। ये देखिए मैंने इस तरह से डायरेक्ट फ्लेम पे भी सेक के दिखा दिया है कि अगर ये ना चिपके तो आप इसको इस तरह से भी सेक सकते हैं। बस जैसे ही इस पर अच्छा सा कलर आ जाएगा, इस पर हम बटर लगा देंगे या फिर आप चाहें तो घी भी लगा सकते हैं। और ये देखिए हमारे गर्मा गर्म एकदम butter naan बनके तैयार हो गए हैं। कोई कह सकता है कि ये butter naan हमने घर में बनाए हैं। और यहाँ पे हमारी dal makhni को भी रखे हुए दस मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं इसकी टेक्सचर, वाओ कितनी एकदम शानदार, और इसका कलर देख सकते हैं आप। इसी स्टेज पे फ्रेंड्स मैं आपको याद दिला दूँ कि अगर आपको मेरी butter naan और dal makhni की रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। और यहाँ पे अब आप दाल की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, एकदम परफेक्ट हो गई है। तो चलिए अब इसे गर्मा-गर्म सर्व कर लेते हैं। इसका कलर बहुत ही शानदार आया है, कोई नहीं कह सकता कि ये dal makhni आपने घर में बनाई है। इसका टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा गज़ब का है। जब आप इसे बनाएंगे ना मेरे तरीके से, उसके बाद आप मुझे ना कमेंट में बताइएगा कि ये dal makhni आपकी कैसी बनी है। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक भी ज़रूर कीजिएगा, अगर नहीं पसंद आए तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे रख देती हूँ ये अपने गर्मा गर्म butter naan, और एक नान मैं आपको इस तरह से तोड़ के दिखाती हूँ कि ये कितने सुपर सॉफ्ट बने हैं। ये देखिए बिल्कुल भी खींचे खींचे या फिर च्यूई टाइप के बनते हैं ना, बिल्कुल भी नहीं बने हैं, जबकि मुझे इसको बनाए हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। ये देखिए कितने सॉफ्ट नान बने हैं। फ्रेंड्स इस सैटरडे संडे आप इस dal makhni और butter naan के कॉम्बो को ज़रूर ट्राई करें और कैसी लगी रेसिपी मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। Thank you so much for watching.